हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इतिहास की। आधुनिक भारतीय इतिहास में ब्रिटिशर्स की नीति जो है, अंग्रेजों की नीतियों पे हम डिस्कस कर रहे थे और किस प्रकार उनने भारत को कमजोर पे कमजोर बनाया। उस श्रृंखला में हम यहाँ बात करने वाले हैं विऔद्योगीकरण की। मतलब अभी तक हमने डिस्कस कर लिया कि कैसे उनने शासन करना चालू किया और कैसे अंग्रेजों ने भारतीयों को कमजोर करना चालू किया आर्थिक रूप से अपनी अपनी नीतियों के द्वारा। तो भू राजस्व व्यवस्था पे हमने डिस्कस कर लिया था, कृषि का व्यवसायीकरण इन्होंने वाणिज्यीकरण कर दिया था, उस पर भी हमने डिस्कस कर लिया था। इस वीडियो में विऔद्योगीकरण की हम बात करने वाले हैं, मतलब कैसे उद्योगों को तबाह किया गया। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं भैया। देखो, विऔद्योगीकरण का मतलब है, जैसे वाणिज्यीकरण कृषि का हमने पिछले वीडियो में देखा था और उसमें डिस्कस किया था कि कृषि में जो परंपरागत फसलें हैं उनकी जगह पे क्या कर दिया, वाणिज्यिक फसलों का इस्तेमाल करना चालू कर दिया। यहाँ विऔद्योगीकरण का मतलब है जैसे औद्योगीकरण होता है उद्योग धंधे को बढ़ाना, वैसे ही विऔद्योगीकरण होता है उद्योग धंधे जो थोड़े बहुत हैं उनको भी तबाह कर देना। यही चीज है विऔद्योगीकरण। कैसे किया अंग्रेजों ने, ये हमें यहाँ डिस्कस करना है। तो देख लेते हैं, भारत में आर्थिक नीति जो हम डिस्कस कर रहे हैं उन नीतियों के अंतर्गत एक काम इनने किया विऔद्योगीकरण का। जो सर्वप्रथम विचार है इसके बारे में, विऔद्योगीकरण के बारे में किसने बताया, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी बहुत बड़े व्यक्ति हैं, इनके बारे में हम आगे बहुत अच्छे से चर्चा करेंगे, लेकिन फिर भी मैं बता दूं, दादा भाई नौरोजी को द ग्रेट ओल्ड मैन कहा जाता है, जो भारत के मतलब आ, पितामह बोलते हैं ना, तो भारतीय भारतीय राज्य की या स्वतंत्रता के पितामह उनको कह दिया जाता है। अभी हम और अच्छे से इन पर डिस्कस करेंगे। इन्होंने ये विचार बताया कि अंग्रेजों ने क्या किया, भारत के उद्योग धंधों को तबाह कर दिया। ठीक है, सो विऔद्योगिकरण का क्या मतलब है यहाँ पे, भारतीय हस्तशिल्प उद्योग जो हुआ करते थे, हाथों से जो शिल्प बनाया जाता था बेसिकली, उसको तबाह कर दिया। ठीक है, किसने, अंग्रेजों ने। इसी को क्या बोला, विऔद्योगीकरण। कैसे किया विऔद्योगीकरण की प्रक्रिया 1813 में चालू करी। चार्टर एक्ट जैसे ही आया, चार्टर एक्ट में क्या किया, एकाधिकार खत्म करके सबके लिए मुक्त व्यापार व्यवस्था चालू कर दी, है ना। और वहीं से समस्या हो गई। क्या हुआ, भारत के साथ जो ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार था व्यापार का, उसको समाप्त कर दिया और भारतीय बाजार को खोल दिया। किसके लिए, अंग्रेजी वस्तुओं के लिए। अंग्रेजी वस्तुएं आएंगी, ये कहां बन रही हैं, ये मशीनों से बन रही हैं, बड़े-बड़े उद्योगों में बन रही हैं। भारत के छोटे-छोटे उद्योग कहां इनकी बराबरी कर पाएंगे, टक्कर कर पाएंगे, इनसे कंपटीशन कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, बिल्कुल नहीं कर पाए। और वही हुआ, क्या हुआ भैया, हस्तशिल्प उद्योगों को अगर हम देखें तो दो भागों में बांट देते हैं। कैसे बांट देते हैं, एक तो शहरी हस्तशिल्प जो शहरों में चल रहे हैं थोड़े से बड़े हैं, और जो ग्रामीण हस्तशिल्प मतलब जो छोटे-छोटे, बिल्कुल छोटे, यानी इसको हम बोल सकते हैं माइक्रो लेवल के, है ना, माइक्रो इंडस्ट्रीज और ये स्मॉल मान लेते हैं, है ना। उस समय तक हमारी बड़ी इंडस्ट्रीज नहीं हुआ करती थी, लेकिन हाँ ये माइक्रो है बिल्कुल छोटे लेवल की और ये स्मॉल है छोटे लेवल की, ठीक है। तो ये दो प्रकार के हस्तशिल्प भारत में चल रहे थे। तो देसी राज्यों और उनके अधिकारों में कमी हो गई थी, तो इसके कारण शहरी जो दस्तकारी है, दस्तकारी समझ पा रहे थे ना, दस्तकारी मतलब जो दर्जी हैं, जो बुनकर हैं, जो बुनने वाले लोग हैं, वो दस्तकार कहला रहे थे। पहले राजा महाराजाओं के पास बहुत शक्तियां हुआ करती थी, उनके पास अधिकार हुआ करते थे, तो उनकी इतनी बड़ी फौजें लगी रहती थी काम करने के लिए कि भैया उनका ये वस्त्र। पहले राजा महाराजा दिन में छह बार अगर घूमने निकलते थे तो छह अलग अलग कपड़े पहनते थे, और वो कपड़े ऐसी थोड़ी पहन लेंगे कोई भी, अलग अलग प्रकार के बिल्कुल सजावट वाले, ताकि उनकी शोभा बड़ी रहे, ऐसे कपड़े चाहिए। और फिर राजा ऐसे होते थे कि भैया एक बार जो कपड़ा पहन लिया वो दोबारा नहीं पहनते थे। तो दस्तकार लोगों के लिए क्या था, हमेशा के लिए काम था। अच्छा, के लिए राजा की बात कर रहे हैं, उनकी फैमिली इतनी बड़ी होती थी, रानियां हो गई, महारानियां हो गई, और भी बड़े बड़े लोग बाग हो गए, उन सबके लिए ये व्यवस्था करनी पड़ती थी। तो दस्तकारी उद्योग जो है भारत में बहुत प्रचलित थे। भारत तो छोड़ो भैया, विदेशों में भी भारत का कपड़ा जाता था, रेशम का हो गया, कपास तो बात की बात है, रेशम बहुत ज्यादा चलता था, सिल्क चलता था, सिल्क मतलब रेशम ही होता है, है ना, हाँ, ऊनी कपड़ा भी था हर प्रकार से। तो भारत की दस्तकारी विश्व प्रसिद्ध हुआ करती थी, ठीक है भैया। तो सीधा प्रभाव इससे पड़ गया, क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने देसी राजाओं के अधिकार ही छीन लिया, वो क्या ही मतलब है, उनकी इज्जत ही नहीं बची, ज्यादा घूमना फिरना नहीं, हर कुछ नहीं, तो वही चीज। सो इससे दस्तकारी सामान का सबसे बड़ा खरीदार कौन थे? यही देसी राज्य हुआ करते थे। इससे क्या हुआ, उन वस्तुओं का उत्पादन अब धीरे धीरे कम हो गया। ये कम होना बहुत बड़ी समस्या का विषय है। आरंभ से ही अंग्रेज जो पूंजीपति वर्ग हुआ करता था, वो भारतीय सामानों को ब्रिटेन में, ब्रिटेन में पहले भैया भारत के ही सामान चलते थे, है ना, उल्टा हो गया फिर। सो इसको हतोत्साहित कर दिया और सरकार पर यह दबाव डालना शुरू करा कि भारत का जो सामान है वो ब्रिटिश उत्पादन के लिए क्या किया जाए, भारत का बाजार खोल दें, तो उससे क्या होगा कि हमारा उत्पाद भारत में जाएगा। अभी भारत का हमारे यहाँ आता है, है ना। इससे सरकार नहीं मानती, लेकिन दबाव डाला गया पूंजीपतियों के द्वारा, तो सरकार ने मान लिया। अब क्या कर सकते हैं। इंग्लैंड में भारतीय सामान जो आ रहा था, भारतीय सामान आ रहा था इंग्लैंड में, है ना, उसकी अधिकता से ब्रिटिश सरकार को ऐसे कानून बनाने पड़ गए जिससे इंग्लैंड में भारतीय सामान की बिक्री कठिन हो गई। ये देखो यार, इनने भारत में तो ओपन इकोनॉमी बना दी, भारत के लिए सब बाजार खोल दिए भारत में, लेकिन ब्रिटेन में सब बाजार बंद कर दिया, यानी भारत के बाजार बंद करी, भारत का माल जो है अब उस पर टैक्स बढ़ा दिया तो वहां महंगा हो गया, हमारे यहाँ टैक्स फ्री कर दिया तो सस्ता हो गया। तो अंग्रेजों को दोनों तरफ से फायदा, वहां भारत से ब्रिटेन में माल महंगा हो गया तो ब्रिटेन के लोग नहीं खरीद रहे उस चीजों को, और भारत में इतना सस्ता कर दिया ब्रिटेन का माल कि भारतीय माल खुद ही वहां महंगा लगने लग गया, तो भैया वो सब लोग भारत का माल यहां भी नहीं खरीद रहे। ये समस्या का विषय हुआ और इसी कारण से क्या हुआ कि दिक्कत होना चालू हो गई। 1812 के आसपास एक संसदीय समिति की नियुक्ति करी गई जिसे किस प्रकार भारतीय बाजार में ब्रिटिश वस्तुओं की बिक्री बढ़ाई जाए इसके लिए यह बनाया गया था। तो भारतीय वस्तुओं पर ब्रिटेन में सबसे ज्यादा आयात शुल्क लगा दिया। इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी सुना होगा ना आपने, है ना? सो वो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी वहां पे, जिससे वो महंगा हो गया और भारतीय वस्तुओं के लिए ब्रिटिश बाजार बंद हो गया। अच्छा, उल्टा क्या किया, 24 में भारत के जो मुंह सूती कपड़े हुआ करते थे, मोटे सूती कपड़े हुआ करते थे, उस पर आयात शुल्क बढ़ाकर सड़सठ प्रतिशत कर दिया। सड़सठ प्रतिशत समझ रहे हो, दो बटे तीन, है ना। मान लो अगर यहां पे कोई भी चीज सौ रुपए की भारत में है और वो मतलब चलो सौ रुपए की वो ब्रिटेन में बेचना चाह रहे हैं भारतीय उद्योग, तो ये अब कितने का हो गया, एक सौ सड़सठ रुपए की चीज हो गई। तो अभी सौ की थी, अब लगभग दुगने दाम हो गए, तो कौन खरीदेगा यार चीजों को, नहीं खरीदेगा। तो यही कारण हुआ। इसके अलावा भारतीय चीनी पर भी शुल्क तीन गुने से ज्यादा यहां हो गए। तो हर चीज पे भारत में अब जो चीजें भारत की चीजें जो अंग्रेजों के पास ब्रिटेन में पहुंच रही हैं, उस पर आपने बहुत ज्यादा टैक्स लगा दिया। तो अब अंग्रेज उस बड़े हुए माल की कीमत कौन लेगा यार, नहीं लेगा। ये तो गड़बड़ हो गई इंग्लैंड में। अब क्या हुआ, कंपनी ने भारत में जो जुलाहे हुआ करते, जुलाहे मतलब वही दर्जी जो जो सूत बनाने वाला काम जिनका होता था, तो वो जुलाहे थे, इन्हों पर अत्याचार करना चालू कर दिया। कौन सा, ददनी प्रथा के माध्यम से। ये याद रखना, कौन सी प्रथा थी ये, ददनी प्रथा के माध्यम से जुलाहों पर अत्याचार करना चालू कर दिया। क्या दबाव था इस प्रथा के अनुसार? इसके अनुसार कंपनी के जो कर्मचारी हैं, कंपनी के कर्मचारी जुलाहों को क्या करेंगे, पेशगी के रूप में, यानी एडवांस रकम दे देंगे, है ना। पहले ही रकम दे देते थे एडवांस में पैसा, और उसके बदले में क्या है, एक शर्तनामा लिखवा लेते थे, एक डॉक्यूमेंट पे साइन करवा देते थे, उस पर लिखा रहता था कि एक निश्चित तिथि पर हम इतनी मात्रा और इतने मूल्य पर ये कपड़ा दे देंगे। तो आपको एडवांस में राशि जमा कर दी। अब हमारे भारतीय लोग गरीब हैं बेचारे, थोड़ी सी पैसा देख के लालच आ जाता है उनमें, तो वो मान जाते थे कि चलो अभी का खर्चा तो चल जाएगा, क्या ही दिक्कत है, बाद में समझ लेंगे, जैसा होगा समझ लेंगे। और वही समस्या होना चालू हो गई। तो ददनी प्रथा में एडवांस दे दिया और लिखवा दिया कि हम सत्रह तारीख को आएंगे, आपसे एक कुंटल हमें जेले जाना है, इतने पैसे देंगे, बाकी का बचा हुआ रकम ठीक है साइन करो। अच्छा साइन कहां से करेंगे, पढ़े लिखे तो नहीं, अंगूठा लगाओ, अंगूठा लगा दिया। अच्छा पंजा ही लगा दो, तो अंगूठा समझ में नहीं आया। तो ये पूरा हो गया क्या, कानूनी कार्रवाई के लिए इतना काफी। और भैया अब उन्होंने नहीं दिया समय पे, तो वो पैसे वापस देते नहीं थे, जो जितने पैसे बचे, जितना माल है वो तो ले लिया, बाकी पैसे देते नहीं थे, तो बड़ी समस्या हो गई। ददनी प्रथा के कारण ये जुलाहों की स्थिति और खराब हो गई, ठीक है। सो भैया ब्रिटिश शासकों ने भारत में इस प्रथा के लिए ब्रिटेन में बने, अच्छा कागज जो है, उसको खरीदना चालू कर दिया। भैया ये जो शर्तनामा लिखवाओगे कहाँ से लिखवाओगे, तो कागज बनने हैं ब्रिटेन में, वो खरीदने चालू कर दिए और यहाँ पे भारत के कागज उद्योगों को भी लॉस होना चालू हो गया। बड़ी खराब स्थिति में हो गई है। चलिए ठीक है, शैक्षणिक और सांस्कृतिक नीतियां जो थी अंग्रेजों की, उसने क्या करा, भारत में पश्चिमी वस्तुओं की बिक्री को प्रोत्साहन दे दिया। बंगाल विजय के पश्चात कंपनी अपने एजेंटों के जरिए क्या कर रही है, शिल्पी, जो शिल्पी है ना, शिल्पकार जो है, उन पर नियंत्रण लगाना चालू कर दिया। उद्योगों के लिए भारत में सस्ते कच्चे माल की प्राप्ति की आवश्यकता ब्रिटिश आर्थिक नीति के तहत भारत के कृषि प्रधान देश बनाए रखने की कोशिश करी। भारत में अब उद्योग धंधे नहीं विकसित है, कृषि ही कृषि चल रहा है। आज भी हम बोलते हैं भारत कृषि प्रधान देश है, आज भी हम विकसित नहीं हो पाए, क्यों? ये, ये, यही कारण है। ठीक है, चलिए, ब्रिटिश की जो मशीनें थी ब्रिटेन की, उनसे सस्ती वस्तुएं बन जाती थी और वो भारत में आने लग गई, तो सस्ती वस्तुएं मिल रही भारत में। इससे जो गांव के शिल्प हुआ कर रहे थे उनका भी पतन होना चालू हो गया। मतलब वहां भी अब क्या ही है, सस्ती चीज हर आदमी ख-, सस्ती चीज ही खरीदना चाहता। मुझे भी ऑप्शन मिलेगा अगर दो चीजें हैं और ब्रांड की कोई सेम चीज हमें सस्ती मिले। ऑनलाइन क्यों आजकल लोग खरीदारी कर रहे हैं, क्योंकि वहां भी आपको क्या है, सस्ती मिल जाती है ना चीजें, डिस्काउंट मिल जाता है, सेल चल रही होती है, सारी चीजें। अब बेचारे जो गरीब दुकानदार हैं वो बैठे हैं ऐसे ही हाथ पे हाथ डाल के ही बैठे हैं, मच्छियां मार रहे हैं, मच्छियां नहीं मक्खियां मार रहे हैं, मच्छी नहीं मारते, ठीक है। सो उससे क्या है, हम अपने ही उद्योगों को क्या कर रहे हैं, हम डिमो उसको बेसिकली विऔद्योगीकरण करते चले जा रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा मतलब आज उदाहरण है विऔद्योगीकरण का कि ऑनलाइन जमाने ने क्या कर दिया, हमारे भारतीय मार्केट को या जो हमारे पहचान के लोग हैं उनने भी, उनको भी गिरा दिया है, विऔद्योगीकरण कर दिया है, ठीक है। सो चलिए, इससे क्या प्रभाव हुआ विऔद्योगीकरण से? इससे प्रभाव ये हुआ कि बड़ी संख्या में जो शिल्पकार हैं वो कैसे हो गए, बेकार हो गए। बेकार का मतलब कोई सामान नहीं है जो बेकार हो जाए, बेकार का मतलब बेकार हो गए, बेरोजगारी बढ़ गई, उनके लिए कोई काम नहीं बचा, तो वो बेकार हो गए और लोगों को खेतों में काम करना पड़ गया, मजबूरी हो गई, और इससे कृषि पर जनसंख्या का भार बढ़ गया। उससे क्या हुआ, गांव की जो अर्थव्यवस्था है, कृषि उद्योग के स्थानीय समन्वय पर निर्भर और उद्योगों के बीच का संबंध जो है टूट गया। मतलब कहने की बात यह है कि जो अभी तक सारी चीजें चल रही थी कृषि से, वो छोटे मोटे उद्योग चल रहे थे और बाकी की चीजें चल रही थी, वो, वो जो समन्वय बना रखा था वो टूट गया। और अब क्या हो रहा है, अब सब खेती पर ही क्या हो गए, निर्भर हो गए। और इससे क्या हुआ कि बेचारे गरीबों की ऋणग्रस्तता और बढ़ गई, किसानों की। क्या कर सकते हैं, आधुनिक जो उद्योग हैं उनको सीमित रूप से उनका विकास होना, ये भी एक समस्या का विषय बन गया। सूती वस्त्र जो है 19वीं शताब्दी के मध्य में, 19वीं शताब्दी का मध्य मतलब समझ पा रहे हैं ना, 19वीं शताब्दी यानी 1800 से 1899, ये पूरी 19वीं शताब्दी कहलाएगी। इसके मध्य मतलब 1850 के आसपास की बात चल रही है। सो 1850 के आसपास आधुनिक उद्योगों का विकास होना चालू हुआ। 1853 में बंबई में भड़ौच की जगह है, मतलब अब तो ये गुजरात में हो गई, याद रखना इसको, ठीक है। सो भड़ौच नामक स्थान पर कावस जी नाना भाई इनका पूरा नाम है। इन ये पारसी व्यक्ति हुआ करते थे, इन्होंने सबसे पहले एक मिल की स्थापना करी जो सूती वस्त्रों की मिल हुआ करती थी। तो सबसे पहले उद्योग जो विकसित हुआ सूती मिल वाला कब हुआ? अठारह सौ तिरपन में, ठीक है। इसके बाद हम बात करें तो अमेरिका में जब गृह युद्ध होना चालू हुआ अठारह सौ इकसठ से पैंसठ में, ये आपने लिंकन का नाम सुना होगा, अब्राहम लिंकन, उनके समयकाल की बात है जब काले गोरों को लेके अमेरिका में लड़ाई चल रही थी, है ना। सो उस समय भारतीय सूती वस्त्र उद्योगों को बहुत लाभ हुआ, ठीक है। जो टाटा साहब है, आपने नाम सुना होगा, आज भी बहुत मशहूर है, है ना, जे एन टाटा, इन्होंने अठारह सौ सतासी में नागपुर में एक इम्प्रेस मिल की स्थापना कर दी और जापानी प्रतियोगिता के कारण बंबई के सूती धागों का व्यापार कहां कहां पूर्वी एशिया से खत्म हो गया। भारतीय उद्योगों में सूती वस्त्र पहला उद्योग था जिसमें भारतीयों द्वारा पूंजी लगाई गई थी। अभी तक ब्रिटेन ब्रिटिशर्स पूंजी लगा रहे थे ना अंग्रेजों की, अब ये पहला ऐसा उद्योग था जिसमें, क्योंकि कपास होता था ना हमारे महाराष्ट्र और गुजरात वाले रीजन पे कपास सबसे ज्यादा होता था, तो सूती वस्त्रों की मिल कहाँ लगाएंगे, वहीं लगाएंगे ना, तो भारतीय पूंजी यहाँ लगी। फूल फलता क्या हुआ, भारतीय उद्योग <clears throat> हुआ करता था ये, और अधिकतर भारतीयों द्वारा इसको नियंत्रित, निवेशित और प्रचलित किया गया। तो भारत में सूती वस्त्र तो पहले ही चल रहे थे और सारी चीजें हो गई। जूट उद्योग की अगर हम बात करें तो जूट उद्योग, जूट या इसको पटसन भी कहा जाता है, है ना, बोरियां वगैरह रस्सियां बनाई जाती हैं जो सुतलियां, इसका विकास अनेक कारणों से हुआ। व्यापार की वृद्धि से सामानों की पैकिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है, बाहर पहुंचाना है आपको, किसी के पास भी ले जाना है, सो ये पैकिंग की एक समस्या है। इसको किसने, जूट से बोरा बना के, चटाई बना के, इन सारी चीजों से हमने इसको पूरा चालू कर दिया। तो जूट उद्योग भी बढ़ना चालू हो गया 1855 तक। 1855 में सेरामपुर, क्या नाम है, सेरामपुर, ये कहां पे है, बंगाल के पास में है, यहां पे रिसड़ा में जॉर्ज ऑकलैंड, ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, अभी ये लड़ाई झगड़ा करने वाले हैं, जॉर्ज ऑकलैंड, है ना। सो इन्होंने जूट का कारखाना स्थापित करा और इंडियन जूट मिल एसोसिएशन का गठन अठारह सौ चौरासी में बाद में किया गया। भारतीयों द्वारा नियंत्रित और निवेशित जूट मिल की अगर बात करें तो 1921 में बिरला साहब का नाम आज अभी आप सुनते होंगे, टाटा बिरला अंबानी ऐसे नाम सुनते हैं ना। सो टाटा साहब ने तो सूती मिल स्टार्ट कर ली, बिरला साहब ने क्या कर लिया, यहाँ पे हमने चालू कर दी जूट मिल, ठीक है। वो कौन सी मिल थी, वो भैया सूती मिल थी, कपड़ों वाली थी, ये जूट मिल चालू हो गई, ठीक है। कब स्टार्ट कर दी, 1921 में इसको स्टैब्लिश कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं लोह इस्पात उद्योग की, मतलब लोहे उद्योग की भी बात करें तो ये भैया ये टाटा साहब की बात है अगेन, है ना। भारत में लोहा और इस्पात, इस उद्योग का आरंभ 1817 में बंगाल आयरन वर्क्स कंपनी, ये कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, सीधा सीधा पूछ लिया जाता है, है ना। सो बंगाल आयरन वर्क्स कंपनी की स्थापना के साथ यहाँ पे लोह इस्पात उद्योग की शुरुआत मानी जाती है। पश्चिम बंगाल में झारिया क्षेत्र है, ये आपने बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है कौन सा क्षेत्र है, कई बार सीधा सीधा क्वेश्चन आता है। पश्चिम बंगाल में झारिया, अब ये मैं आपको बता दूं कि ये उस समय पश्चिम बंगाल था, अब थोड़ा सा पास में निकट में घिस चुका है, झारखंड के आसपास भी झरिया क्षेत्र एक और है, छोटा नागपुर पहाड़ वाला स्थल, ठीक है। सो यहाँ पर कुल्टी नामक स्थान पर यहाँ स्थापना करी गई थी लोह इस्पात उद्योग की 1907 में। टाटा जी का नाम फिर आ गया, है ना। सो इन्होंने Tata iron and steel company, है ना, इसकी स्थापना कर दी। कहां पे करी? जमशेदपुर का नाम सुना होगा, आज भी है बाकायदा, है ना। ये पहली है झारखंड में, ठीक है, जिसके द्वारा आज ली। तभी तो भैया टाटा की गाड़ियां इतनी मजबूत हो जाती है ना कि उनको खुद का लोहा लगा है, दूसरी गाड़ी टूट जाती टक्कर में। बहुत अच्छी बात है। 1923 में Bhadravati <clears throat> Visvesvaraya iron and steel works की स्थापना यहां हो जाती है, साउथ में। 1937 में स्टील कॉरपोरेशन ऑफ बंगाल, इसकी स्थापना हुई, बाद में फिर सेल बन जाएगा स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ठीक है। सीमेंट उद्योग की अगर हम बात करें तो सीमेंट उद्योग की स्थापना 1904 में पहले प्रयास किया गया था, जो कि असफल रहा, लेकिन फाइनली कटनी में 1915, मध्य प्रदेश में यह कटनी है ना, सतना, कटनी, रीवा, ये सारे के सारे आज सीमेंट उद्योग के लिए बहुत फेमस है, ठीक है, जिसमें सतना सबसे ज्यादा फेमस है। तो कटनी मध्य प्रदेश और पोरबंदर, गुजरात का नाम सुना ही होगा गांधी जी से तो याद हो ही गया है ना। सो पोरबंदर में सीमेंट उत्पादन की शुरुआत करी गई थी। नेक्स्ट, अन्य उद्योगों में अगर हम चर्चा करें तो 19वीं शताब्दी के शुरुआती समय में बागवानी, बागवानी ज्यादा हो रही थी ना, है ना, क्योंकि व्यावसायिक खेती को प्रचलित किया गया था। तो बागवानी कृषि में नील का उत्पादन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब गांधी जी आएंगे तो अपन विद्रोह करवाएंगे नील की खेती का, ठीक है। सो इसका बल हुआ। 1850 के आसपास चाय उद्योग का विकास हुआ। अठारह में रानीगंज, रानीगंज कहाँ है? रानीगंज पश्चिम बंगाल, ठीक है। सो रानीगंज में कोल फील्ड की स्थापना हुई। आगे बढ़ेंगे 20वीं शताब्दी के चौथे दशक में सीमेंट, कागज उद्योग, दिया सलाई। दिया सलाई क्या होता है? दिया सलाई वही जो जलाने वाला होता है ना, दिया और सलाई, है ना, ठीक है। चलो सीसा उद्योग। <clears throat> आगे सबसे अधिक भारतीय पूंजी सूती वस्त्र उद्योग में लगी और सबसे ज्यादा रोजगार भी सूती उद्योग में या कपड़ा उद्योग में मिला। जूट मिल से यहां पे भी दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा रोजगार की प्राप्ति हुई। लगभग 40% भारतीय मजदूर जो हैं वो यहां पे रोजगार पा रहे हैं, किसमें? सूती और जूट बल, जूट उद्योग इत्यादि इन सारी चीजों में। चलिए इसी के साथ मुझे लगता है औद्योगिक वातावरण की और बात कर लेते हैं कि औद्योगिक वातावरण कैसे क्या सुधरा। अभी भी सुधरा नहीं है भैया, बहुत सारे कारखाना एक्ट और सारी चीजें आई हैं जिनको हम अलग से डिस्कस करेंगे। लेकिन औद्योगिक वातावरण में बात करें तो उद्योगों में पूंजी लगाने में भारतीय उद्यमी संकोच कर रहे थे भैया, क्योंकि भैया इन्हें पता नहीं था कि कैसे क्या सारी चीजें करना है। उस दौर में जस्टिस महादेव गोविंद रानाडे, आपने नाम सुना होगा, महादेव गोविंद रानाडे, और तिलक साहब का नाम तो सुना ही होगा। ऐसे राष्ट्रवादियों ने लोगों में उद्योगों के प्रति सम्मोहन पैदा किया, यानी उनके बारे में जागरूकता पैदा करी और उसको क्या करा कि लोगों से बोला कि भैया इनको स्टैब्लिश करें ताकि भारतीयों का फायदा होगा। रानाडे को औद्योगिक क्रांति का उद्घोषक कहा जाता है, याद रखने का है रानाडे।
महादेव गोविंद रानाडे, यही है जो औद्योगिक क्रांति का इन्होंने सूत्रपात भारत में भारतीयों के लिए करा। <clears throat> स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन का नाम सुना होगा, तो स्वदेशी आंदोलन में भी देसी उद्योगों की स्थापना की गई। स्वदेशी आंदोलन क्यों? क्योंकि जब हमने आ, भाई अंग्रेजों से स्वतंत्रता के लिए लड़ाई जब हम कर रहे थे तो हमने कहा कि भैया ये अंग्रेजों का सामान हर जगह है, तो उनको हमें क्या करना पड़ेगा, खत्म करना पड़ेगा। और भारतीय खत्म करके हमें चाहिए तो है ना खाने पीने और बाकी चीजों की व्यवस्था तो चाहिए, तो इसके लिए भारतीयों से बना सामान जो भारतीय खुद बनाए, तो इसके लिए फिर देसी उद्योग धंधों को विकास हुआ है, है ना, स्वदेशी आंदोलन। पहले विश्व युद्ध की अगर हम बात करें तो विदेशों से तैयार माल के आयात में, आयात मतलब समझ पा रहे हैं जो विदेश में ब्रिटेन बन रहा है और भारत आ रहा है उसको आयात कहेंगे। सो ये आयात में कमी आ गई, इससे भारतीय उद्योगों की स्थापना पर जोर मिला। ऑब्वियस सी बात है, अच्छा फायदा रहा। 1916, ये पहले विश्व युद्ध के समय की ही बात चल रही है, इसमें थॉमस हॉलैंड, इनके नेतृत्व में पहला भारतीय औद्योगिक आयोग बनाया गया। क्या बनाया गया? पहला भारतीय औद्योगिक आयोग बनाया गया। लेकिन ये इसमें भारतीय उद्योगों को प्रोत्साहन नहीं दिया गया, याद रखिएगा। 1921 में विश्व युद्ध खत्म हो चुका था, लेकिन ठीक है। इब्राहिम रहीमतुल्ला, इब्राहिम रहीमतुल्ला की अध्यक्षता में वित्तीय कमीशन का गठन किया गया। किसका गठन किया गया? वित्तीय कमीशन का गठन किया गया। और इस कमीशन ने सरकार से उद्योगों को एक निश्चित नीति के अंतर्गत सुरक्षा और सहायता प्रदान करने की सिफारिश करी। किसकी? सुरक्षा और सहायता। इस तरह भारतीय उद्योगों को संरक्षण दिया गया। किसमें? 1921 में जो वित्तीय कमीशन आया था रहीमतुल्ला साहब की अध्यक्षता में, उसमें इसको संरक्षण मिल गया। लेकिन भारतीय उद्योगों में, जिसमें सीमेंट हो, लोहा, इस्पात, सीसा उद्योग, ये इनको अभी संरक्षण नहीं दिया गया। ठीक है, ये थोड़ा मोड़ा दिया गया, दिया भी गया, तो इस टाइप की सारी चीजें हुई। और बात करें तो साम्राज्य वर्चस्वता या वरीयता की बात करें तो इसमें भारतीय पूंजीपतियों के लिए ये थोड़ा सा गड़बड़ था, क्योंकि ब्रिटिश पूंजीपतियों का यहाँ पे ज्यादा प्रधानता दी जाती थी, भारतीयों को नहीं दी जाती थी। इसके अनुसार ब्रिटेन से जो आयातित वस्तुएं हैं वो विशिष्ट सुविधाएं किसको दी जाती थी? आयातित वस्तुओं के लिए भारतीयों को दी जाती थी, लेकिन अच्छी बात नहीं है, तो कुछ होगा इसके लिए। 25-26 के बाद जापानी कपड़ा बड़ी तादाद में भारत आने लग गया और महंगा और घटिया किस्म का इंग्लैंड से आयातित वस्त्र इसका मुकाबला नहीं कर पाया। तो 29-30 के आसपास जो विश्व व्यापक मंडी हुआ कर रही थी उसमें इंग्लैंड के उद्योगों की स्थिति, और देखो जब विश्व के सारे बाजार खुल गए तो अकेले तब तक क्या हो रहा था, इंग्लैंड के हो रहे थे, तो अब विश्व व्यापार जब खुल गया तो इंग्लैंड का क्या है, तो इसको प्रतिस्पर्धा इसको भी करना पड़ा, तो वहां पे समस्या पैदा हो गई। और यही वह समय था जब भारत का सुरक्षित बाजार जापानी कपड़े से भर गया।
और सरकार इसको क्या करेगी, अब संरक्षण देना पड़ेगा। सरकार कौन सी है? अंग्रेजी सरकार है, क्या कर सकते हैं। तो बस इंग्लैंड से आयातित वस्तुओं पर 15% संरक्षणात्मक कर लगाया गया और 1931 में इसे बढ़ाकर इंग्लैंड के लिए 25% और अन्य देशों के लिए 34.25% कर दिया, ताकि और प्रतिस्पर्धा बाकी देशों से कम हो जाए। अब इससे क्या हुआ कि भारत में धीमा औद्योगिक विकास हुआ। क्या कारण था इसका? तो भैया पूंजी का बहुत ही ज्यादा अभाव था, भारतीयों के पास पैसा नहीं था यार, कहां से था? अंग्रेज तो लूट के ले गए सबने, क्योंकि भारत से बड़ी मात्रा में पूंजी का क्या हुआ है, धन निष्कासन के रूप में बाहर चली गई थी। इस पर हम डिस्कस करेंगे, डोंट वरी। औद्योगिक विकास में बैंकिंग प्रणाली के अपेक्षित सहयोग का अभाव रहा, बैंकों ने सपोर्ट नहीं किया। बैंकिंग व्यवस्था विशेष ब्रिटिश पूंजीपतियों के लिए ही काम कर रही थी और किसी के लिए काम नहीं कर रही थी भैया, है ना। सो भारत में शिक्षा और तकनीकी का विकास भी उस समय तक बहुत ज्यादा नहीं हुआ था और उन्नीस सौ उनतालीस में भारत में केवल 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 सात कॉलेज थे इंजीनियरिंग के और छह कॉलेज थे एग्रीकल्चर के या कृषि के कॉलेज हुआ करते। सरकार की रेलवे नीति भी भारतीय पूंजीपतियों के हितों में नहीं थी। साथ ही साथ जितनी भी मैनेजिंग एजेंसी हुआ करती थी वो भी किसके हाथों में थी? ब्रिटिशर्स के हाथों में हुआ कर रही थी। तो भाई क्यों भारतीय उद्योग धंधे बढ़ेंगे, कैसे क्या होंगे? सो औद्योगिकरण की सीमाओं की अगर बात करें तो पूंजी कुछ विशेष परिवारों के हाथों में रह गई। 22% जो 22 कारोबार थे वो किसके हाथ में है? टाटा परिवार के हाथों में थे। <clears throat> पूर्वी भारत की एंड्रू यूल एंड कंपनी का 42 औद्योगिक संस्थानों पर कब्जा हुआ कर रहा था। उद्योगों का संकेंद्रण खास क्षेत्रों में हुआ कर रहा था ताकि उद्योगों दृष्टि से क्षेत्रीय असमानता उत्पन्न हुई। ये बहुत बड़ा कारण है क्षेत्रीय असमानता का या जो औद्योगिक विकास ना होने का, जिस पे भी हम डिस्कस करेंगे। हालांकि इसमें जब हम अर्थव्यवस्था पर डिस्कस करेंगे, अर्थव्यवस्था अलग से देखेंगे, उसमें ये सारी चीजों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। रेलवे के विकास के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में अलग से डिस्कस कर लेंगे क्योंकि फिर वो लंबा हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।